Stop that. Stop that.
Hello guys, welcome back, this Utkarsh Srivastava और आज हम कवर करने वाले हैं हमारा chapter resources and development for class 10 geography, जिसको हम कवर करेंगे एक बहुत ही छोटी सी वीडियो में। तो number one topic is what is a resource. Resource कोई भी ऐसी चीज़ जिसको तुम इस्तेमाल कर सको, खरीद सको, वो एक रिसोर्स है। यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जो तुम्हारे इस्तेमाल में आए, या फिर सिंपली कहूँ आज के टाइम पर तो हर एक ऐसी चीज़ है जो तुम्हारे इस्तेमाल में आए वो एक रिसोर्स है। लाइक ये पेन, पेपर, सारी चीज़ें रिसोर्स है। रिसोर्स इतने टाइप के होते हैं कि हम उनको बहुत अलग-अलग टाइप में क्लासीफाई कर सकते हैं अलग-अलग बेसिस पे। Like on the basis of origin के उनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, हम उनको दो पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, बायोटिक और अबायोटिक। बायोटिक रिसोर्स वो रिसोर्स है जिनके अंदर लाइफ है, जो लिविंग स्टेट में है, जैसे कि क्या हो गया हमारा human resource, flora and fauna, plants, ये सारे बायोटिक रिसोर्स है। और अबायोटिक रिसोर्स वो रिसोर्स है जिनके अंदर लाइफ नहीं है, जैसे कि पत्थर हो गया, रॉक हो गया, इनके अंदर कोई लाइफ नहीं है। दूसरा बेसिस जिनपे, जिन पे हम रिसोर्स को क्लासीफाई करते हैं वो होता है एग्जॉस्टेबिलिटी। दो टाइप के रिसोर्स होते हैं, रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल। कुछ ऐसे रिसोर्स है जो अगर खत्म हो जाए तो तुमको ईजिली रिन्यू कर सकते हो, रिसाइकिल कर सकते हो। उन Resources को हम क्या बोलते हैं? उन Resources को हम बेसिकली रिन्यूएबल रिसोर्स बोलते हैं, जैसे, जैसे कि सोलर एनर्जी, सन की एनर्जी। और कुछ रिसोर्स ऐसे हैं जो लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है, जो एक बार खत्म हो गए तो तुम उनको रिकवर नहीं कर पाओगे, रिप्रोड्यूस नहीं कर पाओगे, और अगर रिप्रोड्यूस करोगे भी तो तुम्हारे लाखों साल लग जाएंगे रिप्रोड्यूस करने में। उन Resources को हम एग्जॉस्टेबल रिसोर्स या नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स बोलते हैं। जैसे कि पेट्रोलियम हो गया, पेट्रोलियम अगर खत्म हो गया तो उसको रिप्रोड्यूस करने में कितना टाइम लगेगा, कम से कम 30-40 लाख साल लग जाएंगे, इसीलिए उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स बोलते हैं। और भी क्लासिफिकेशन है like on the basis of ownership, कि उन Resources का मालिक कौन है, इस बेसिस पे भी हम Resources को क्लासिफाई करते हैं। Number one is individual resource. Individual resource ऐसे रिसोर्स जो किसी एक इंसान को बिलोंग करते हो, जैसे कि आपका घर, आपकी कार, आपकी बाइक, ये क्या है, एक इंडिविजुअल रिसोर्स है। कम्युनिटी रिसोर्स, कम्युनिटी रिसोर्स ऐसे रिसोर्स जो एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ कम्युनिटी के लिए अवेलेबल हो, जैसे पब्लिक पार्किंग, खेलने के लिए मैदान, पब्लिक पार्क, ये सारे क्या है, कम्युनिटी रिसोर्स। थर्ड चीज नेशनल रिसोर्स, देश के अंदर आने वाले जितने भी रिसोर्स है, देश की बाउंड्री के अंदर आने वाले जितने भी रिसोर्स है, वो सबको हम नेशनल रिसोर्स कहते हैं। यानी कि सिर्फ आपका घर सिर्फ इंडिविजुअल रिसोर्स नहीं है, एक नेशनल रिसोर्स भी है। क्यों? क्योंकि वो एक देश के अंदर आता है। और इंटरनेशनल रिसोर्स वो रिसोर्स होते हैं जो हमारे देश से 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी से ज़्यादा होते हैं। सपोज करो कोई जगह है ए बी नाम से, तो वो ए बी जगह अगर हमारे देश से 200 नॉटिकल माइल्स दूर है तो वो किस में आ जाएगी, हमारी इंटरनेशनल रिसोर्स में आ जाएगी। और भी बेसिस होते हैं Resources को क्लासीफाई करने के। एक और जो बेसिस होता है वो हम कहते हैं Development के बेस पे। Development के बेस पे हम कैसे उनको क्लासीफाई करते हैं, वेरी सिंपल। Development के बेसिस पे एक होते हैं पोटेंशियल रिसोर्स। पोटेंशियल रिसोर्स वो रिसोर्स होते हैं जिनके अंदर पोटेंशियल तो है कि वो लोगों के काम आ सके, लेकिन अभी तक उनका इस्तेमाल नहीं किया गया। यानी कि पोटेंशियल रिसोर्स वो रिसोर्स है जो पाए तो जाते हैं लेकिन हम उनका इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसीलिए हम क्या बोलते हैं, वो पोटेंशियल रिसोर्स है। उनके अंदर पोटेंशियल है, कैपेबिलिटी है, लेकिन हम उनका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। जैसे गुजरात में जो विंड और सोलर एनर्जी है उसके अंदर बहुत पोटेंशियल है, बहुत ज़्यादा डिमांड पूरी कर सकती है वो सोसाइटी की, लेकिन अभी उसका इस्तेमाल नहीं होता, तो वो पोटेंशियल रिसोर्स है। दूसरा होता है डेवलप्ड रिसोर्स।
डेवलप्ड रिसोर्स वो रिसोर्स होते हैं जिनको जो पाए जाते हैं, जिनका यूज़ भी होता है और हम उनको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल भी कर रहे हैं, तो वो सारे हमारे क्या हैं, डेवलप्ड रिसोर्स होते हैं। यानी सिंपली जो जो चीज़ें आज के टाइम पर पाई जा रही है सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी में या किसी भी तरीके के रिसोर्स में जिनको हमें पता है कि ये यहाँ पे पाई जाती है और उनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सारे हमारे डेवलप्ड रिसोर्स है। तीसरा होता है स्टॉक रिसोर्स। स्टॉक रिसोर्स वो रिसोर्स होते हैं जो रिसोर्स हमारे इंडिया में पाए तो जाते हैं लेकिन हम उनका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास उनको इस्तेमाल करने के लिए प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है। जैसे कि आप एच टू ओ को देखते हो तो एच टू ओ से इलेक्ट्रिसिटी बन सकती है। एक तो ये है डैम के थ्रू बन सकती है, दूसरा कैसे बन सकती है, एच टू और ओ टू में ब्रेक करके भी बन सकती है। लेकिन हमारे इंडिया में क्या है, प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है, तो हम इस रिसोर्स को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या होता है, स्टॉक रिसोर्स वो रिसोर्स है जो हमारे इंडिया में पाए तो जाते हैं बट हमारे पास उनको यूज़ करने के लिए प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है। और फोर्थ आता है रिजर्व रिसोर्स। रिजर्व नाम ही बताता है, रिजर्व जिन वो उन रिसोर्सेज को आप क्या करते हो, रिजर्व करके रखते हो। क्यों रखते हो? बेसिकली फ्यूचर नीड्स के लिए। तो ये वो रिसोर्स होते हैं जिनके अंदर पोटेंशियल है, जिनके अंदर पोटेंशियल है कि ये लोगों की नीड्स को सेटिस्फाई कर सके, जिनके लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी भी है बट फिर भी आज के टाइम पर हम इनका यूज़ नहीं कर रहे। जैसे आप मोटरसाइकिल चलाते हो तो उसमें एक रिजर्व होता है ना, रिजर्व यानी कि पेट्रोल की, जब आपका पेट्रोल खत्म हो जाए तो वो रिजर्व काम आएगा। उसी तरीके से रिजर्व Resources होते हैं कि वो रिसोर्स आज हमारे इंडिया में है, हमारे पास उनके लिए टेक्नोलॉजी भी है बट हम उनको यूज़ नहीं कर रहे, सो that हम उनको फ्यूचर में यूज़ कर सके जहाँ हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़े। अब एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है इंडिया जैसे देश में जहाँ पर इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है कि Resources का इस्तेमाल गलत तरीके से किया जाता है। कुछ अमीर लोगों के पास तो सारे Resources हैं और कुछ गरीब लोग हैं जिनके पास खाना खाने का पैसा तक नहीं है, जिनके पास प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं है, प्रॉपर पानी भी नहीं है। यानी कि ये जो रिसोर्स है उसका अगर आप एक तरीके से कहते, कह सकते हो हमारे इंडिया में अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है और इसी वजह से हमको ज़रूरत पड़ती है रिसोर्स प्लानिंग करने की। रिसोर्स प्लानिंग कोई भी चीज़ के लिए आप प्लानिंग क्यों करते हो? सो that आप चीज़ों को अच्छे से कर सको, चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सको। वेडिंग प्लान करते हो ना आपकी वेडिंग में ये सामान यहाँ से आएगा वहाँ से आएगा, क्यों? जिससे वेडिंग में सब सारी चीज़ें क्या हो, आराम बढ़िया से हो जाए। उसी तरीके से रिसोर्स प्लानिंग की जाती है, क्यों? जिससे इंडिया में जितने भी लोग हैं उनको प्रॉपर तरीके से इक्वल तरीके से उन तक, उन लोगों तक सारे Resources पहुँच पाए। ऐसा ना हो कि कुछ लोग तो बहुत Resources पा लें और कुछ लोग के पास Resources पहुँचे ही ना। तीन तरीके होते हैं प्लानिंग करने के, रिसोर्स की प्लानिंग करने के, और वो तीन तरीके क्या होते हैं। सबसे पहला तरीका ये होता है कि आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले तरीके के थ्रू पता किया जाता है कि इंडिया में या किसी भी कंट्री में कितने सारे रिसोर्स अवेलेबल है और कहाँ कहाँ पर अवेलेबल है। तो पहला जो स्टेप है रिसोर्स प्लानिंग में, दैट इज वेरी सिंपल। क्या किया जाता है पहले स्टेप में, हमारा आइडेंटिफिकेशन किया जाता है और मैपिंग की जाती है कि कहाँ पर कौन कौन से रिसोर्स अवेलेबल है। दूसरे प्लान में क्या किया जाता है, दूसरे स्टेप में रिसोर्स प्लानिंग के दूसरे स्टेप में एक प्लान बनाया जाता है जिसमें ये बोला जाता है कि चलो भाई हमारे पास ये ये टेक्नोलॉजी है, इस इस टेक्नोलॉजी की मदद से हम इस इस तरीके से Resources का इस्तेमाल करेंगे। यानी बेसिकली कहूँ तो दूसरे स्टेप में पूरा वो प्लान बनाया जाता है कि कैसे हम Resources को इस्तेमाल करने वाले हैं। और तीसरे स्टेप में क्या किया जाता है, जो हमने प्लान बनाया है उसको हम क्या करते हैं, उसको हम वेरीफाई करते हैं कि वो प्लान देश के हित में है, क्या वो उस प्लान से देश को फायदा होगा। ऐसा तो नहीं है कि हमने जो प्लान बनाया उससे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा फैलेगा जिससे ओवरऑल देश को घाटा हो, है ना। तो तीसरा जो स्टेप होता है रिसोर्स प्लानिंग का, उसमें हम क्या करते हैं, जो हमने प्लान बनाया था रिसोर्स को कैसे इस्तेमाल करना है उसको लेकर, उसको हम देश के Development प्लान के साथ कंपेयर करते हैं। तो तीन स्टेप क्या है रिसोर्स प्लानिंग के। Number one, number one step में हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं, मैपिंग करते हैं Resources की। नंबर टू में हम एक प्रॉपर प्लान बनाते हैं with, with the help of proper technology, कैसे हमको रिसोर्स यूज करना है। नंबर थ्री में हम क्या करते हैं, हमने जो प्लान बनाया है उसको मैच करते हैं इंडिया के नेशनल Development प्लान के साथ। वेरी सिंपल। और रिसोर्स प्लानिंग से बेसिकली हो क्या जाता है, रिसोर्स प्लानिंग हमको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि हम क्या कर सके, एक इक्वल तरीके से Resources को डिस्ट्रीब्यूट करा सके। मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, that is land as a resource. Land simply बोलो जमीन। जमीन भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। क्यों? क्योंकि तुम कहाँ पर रह रहे हो, जमीन ही पर रह रहे हो, तो एक तरीके से जमीन भी तो तुम्हारे काम आ रही है। फैक्ट्रीज कहाँ पे बन रही है, हवा में तो बन नहीं रही है, जमीन पे बन रही है। खेती कहाँ पे हो रही है, जमीन पे हो रही है। तो लैंड एज अ रिसोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपकी बुक में बहुत ज़्यादा दिया गया है इसको लेकर, जो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है पेपर के पर्सपेक्टिव से। लाइक आपके पेपर में कभी नहीं आता कि कितने परसेंट ये वाली, कितने परसेंट ये वाली लैंड है। सिंपली जो आता है वो होता है लैंड डिग्रेडेशन के बारे में। देखो भाई, लैंड डिग्रेडेशन क्या होता है, जो हमारा इस टॉपिक का मेन टॉपिक है कि लैंड डिग्रेडेशन क्या होता है। देखो, हर जो ज़मीन होती है उसकी एक क्वालिटी होती है। कुछ आप कहते हो ना ये ज़मीन बहुत फर्टाइल है, इस पर बहुत ही शानदार क्रॉप ग्रो करती है, और एक और ज़मीन होगी तो आप बोलोगे यार ये ज़मीन उतनी अच्छी नहीं है, क्यों? क्योंकि उस, उस पर इतनी शानदार क्रॉप ग्रो नहीं कर करती है। तो आप बोलोगे इस वाली लैंड की क्वालिटी बहुत अच्छी है, दूसरी वाली लैंड की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, है ना। तो डिग्रेड का सिंपली मतलब होता है, डिग्रेड का मतलब है क्वालिटी गिरना। लाइक अगर मैं बोलूँ कि आपके पिछली बार से मार्क्स डिग्रेड हुए हैं, यानी कि कम हुए हैं, आपके मार्क्स पिछली बार से कम हुए हैं, ये जो कार है उसकी क्वालिटी डिग्रेड हो गई है, यानी कि कार की क्वालिटी कम हो गई है। उसी तरीके से लैंड डिग्रेडेशन क्या होता है, लैंड की क्वालिटी खराब होना। बेसिकली लैंड डिग्रेडेशन कुछ भी नहीं है, लैंड की खराब होने की, लैंड की क्वालिटी के खराब होने के प्रोसेस को हम लैंड डिग्रेडेशन कहते हैं। और लैंड की क्वालिटी जब खराब हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, वो फर्टाइल नहीं बचेगी, आप उस पर ईजिली क्रॉप ग्रो नहीं कर पाओगे। अब लैंड डिग्रेडेशन के कुछ कॉजेज होते हैं, ज़मीन की क्वालिटी खराब होने के कुछ कॉजेज होते हैं, जिनमें सबसे पहला कॉज और सबसे ईजी कॉज, कॉज जो आप समझ सकते हो, that is over irrigation. Over irrigation यानी कि कभी आपने घर पे पेड़ पौधे में पानी दिया होगा तो अगर ज़्यादा पानी डाल दो तो भी पौधा मुरझा जाता है, है ना, यही होता है ना। तो सेम चीज़ लैंड में भी होती है, ज़मीन पे भी होती है। अगर ज़मीन को ज़्यादा पानी मिल जाए तब भी उस ज़मीन की क्वालिटी ख़राब हो जाती है। इसीलिए क्या है, एक बहुत बड़ा कॉज लैंड डिग्रेडेशन का ओवर इरिगेशन है। वो रूरल एरियाज, ग्रामीण इलाकों में जहाँ पर लोगों को नॉलेज नहीं है और लोगों को ये लगता है कि ज़्यादा पानी से फसल और अच्छी होगी, वो क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा पानी दे देते हैं, जिससे ज़मीन की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है, लैंड डिग्रेडेशन भी हो जाता है, फसल भी ख़राब हो जाती है। यानी कि एक कॉज क्या है लैंड डिग्रेडेशन का, ओवर इरिगेशन। दूसरा कॉज है ओवर ग्रेजिंग। ओवर ग्रेजिंग यानी कि सपोज करो एक ज़मीन का टुकड़ा है जहाँ पर घास है, आप हर रोज़ अपने जानवर को लाओगे, उसी ज़मीन पर उसको चारा चलवा, चरवाओगे, चरवाओगे तो क्या हो जाएगा, वो जो ज़मीन है उसको मौका नहीं मिलेगा रिकवरी करने का, उसको मौका नहीं मिलेगा वापस से चारे को ग्रो करने का। इसकी वजह से धीरे धीरे क्या होता चला जाएगा, उस ज़मीन की क्वालिटी खराब होती चली जाएगी और लैंड डिग्रेड हो जाएगी। यानी लैंड डिग्रेडेशन का दूसरा कॉज क्या होता है, ओवर ग्रेजिंग। और तीसरा तरीका क्या होता है, तीसरा तरीका होता है माइनिंग एक्टिविटीज़। जो बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज बनती है माइनिंग के लिए, उनमें उन फैक्ट्रीज में क्या होता है, बहुत बजनी बजनी सामान को, बहुत हैवी रॉक्स को, बहुत हैवी हैवी मशीन्स को ज़मीन पे पटका जाता है एक तरीके से, जिससे ज़मीन पर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, बर्डन पड़ता है और ज़मीन में क्रैक आ जाते हैं। उसकी वजह से भी जहाँ जहाँ पर आपको ये माइनिंग एक्टिविटीज़ देखने को मिलेगी, उनके आसपास की ज़मीन को भी आपको कैसे देखने को मिलेगी कि वहाँ पर क्रैक्स आ चुके हैं और उनकी जो लैंड है उसकी क्वालिटी कंप्लीटली ख़राब हो गई। तो मेनली तीन कॉजेज़ क्या हो सकते हैं हमारे लैंड डिग्रेडेशन के, ओवर ग्रेजिंग, ओवर इरिगेशन और माइनिंग एक्टिविटीज़। अब आते हैं कि हम लैंड डिग्रेडेशन को बचाएंगे कैसे या कैसे कंट्रोल करेंगे ज़मीन की क्वालिटी ख़राब होने से। तो पहला सिंपल तरीका, हर चीज़ में हर जगह पे ये सिंपल तरीका हो सकता है कि पॉल्यूशन कैसे रोकोगे, पेड़ पौधे लगाओ, यानी लैंड डिग्रेडेशन कैसे रोकोगे, उसमें भी पेड़ पौधे लगाओ। ये सबसे सिंपल तरीका है। तो सबसे पहला तरीका लैंड डिग्रेडेशन को रोकने का वो है पेड़ पौधे लगाना, यानी कि एफॉरेस्टेशन करना। डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है पेड़ पौधे काटना और पेड़ लगाने का मतलब, जंगल बनाने का मतलब एफॉरेस्टेशन करना। जितने ज़्यादा आप पेड़ पौधे लगाओगे उतनी ज़्यादा ज़मीन की क्वालिटी अच्छी होगी। एक तरीका ये है लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। दूसरा तरीका क्या है, मैनेजमेंट ऑफ ग्रेजिंग, यानी ये जो हमने बात की थी ना, ये ग्रेजिंग, ये जो जानवर चारा चरते हैं, इस चीज़ को अगर सही तरीके से मैनेज किया जाए, लोगों को अवेयर किया जाए कि भाई आप ऐसा नहीं कि एक ही जगह पर बार बार चरवाओ, ज़-, ज़मीन को भी टाइम दो रिकवरी करने का। सपोज करो आज यहाँ आपने ग्रेजिंग करवाई, कल कहीं और जाके ग्रेजिंग करवाओ, जिससे ज़मीन को टाइम मिलता रहेगा, तो भी लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम बहुत हद तक सॉल्व हो सकती है। तीसरी चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर माइनिंग एक्टिविटीज़ को प्रॉपर तरीके से स्ट्रेटेजिक तरीके से कंट्रोल किया जाए, मैनेज किया जाए, लाइक माइनिंग एक्टिविटीज़ वालों को बोला जाए कि उतना ही प्रेशर आपको अप्लाई करो, ज़मीन पर उतना ही प्रेशर आना चाहिए जिससे उसकी क्वालिटी ख़राब ना हो। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी, रिसर्च करना पड़ेगा। लेकिन अगर ऐसा किया जाए तब भी हम क्या कर सकते हैं, लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम को बहुत ज़्यादा सॉल्व कर सकते हैं। तो ये तो हमारा था लैंड डिग्रेडेशन और लैंड डिग्रेडेशन के कॉजेस क्या थे और उसके सॉल्यूशन क्या थे। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, soil as a resource. Soil basically मिट्टी बोल देता हूँ मैं, तो मिट्टी भी हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। एक्चुअली हर चीज़ ही बड़ी इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। मोबाइल इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, मार्कर बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, और हर रिसोर्स को अलग-अलग तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। हमारे देश में जो मिट्टी है उसको बेसिकली, हमारे देश में तो कई तरीके की मिट्टी पाई जाती है, कई सारे तरीके की मिट्टी पाई जाती है, लेकिन हम हर एक सॉइल का जो स्ट्रक्चर है उसको बेसिकली चार पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, जो आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है, जिसमें हम सबसे पहले पार्ट को टॉप सॉइल बोलते हैं, जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी से रिलेटेड अभी हम एक चीज़ पढ़ने भी वाले हैं। दूसरी जो होती है वो हमारी, उसके नीचे फिर हमारे क्ले पार्टिकल्स हो जाते हैं, ये सारी चीज़ें होती है। तीसरी जो पार्ट होता है उसमें भी थोड़ा रॉक मटेरियल आ जाता है, और चौथी जो होती है उसमें पेरेंट रॉक आ जाती है, यानी कि असली हट्टी कट्टी चट्टान पूरी रखी हुई होती है। चौथी जो लेयर होती है, जिस तरीके से प्याज में लेयर होती है ना, एक के बाद एक के बाद एक, तो सबसे ऊपर वाली जो लेयर है उसको हमने टॉप सॉइल बोला, बाकी की तीन जो लेयर है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है आगे पता चल जाएगा आपको, क्योंकि उससे आपको कोई लेना देना ही नहीं है।
अभी मूव ऑन करते हैं इस चैप्टर के very important topic classification of soil के बारे में कि हमारे देश में कई प्रकार की सॉइल्स पाई जाती हैं तो उनको कैसे क्लासीफाई किया जाता है। Number one is the alluvial soil. Alluvial soil सबसे इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा सॉइल यही पाई जाती है और इसने पूरे नॉर्दर्न प्लेन को कवर कर रखा है। ये जो सॉइल है ये तीन रिवर से बनती है, जिनके लिए एक सिंपल ट्रिक है। ये सॉइल तीन रिवर से बनती है, उन तीन रिवर का नाम है big, B I G, Brahmaputra, Indus and Ganga. ये तीन रिवर सिस्टम की वजह से इस सॉइल का फॉर्मेशन होता है और ये सॉइल भी दो टाइप की होती है, ओल्ड एलुवियल, न्यू एलुवियल। अब देखो ओल्ड एलुवियल जो होती है वो पुरानी होती है, इसलिए वो कम फर्टाइल होती है, और जो न्यू एलुवियल होती है वो नई होती है, इसलिए वो थोड़ी सी ज़्यादा फर्टाइल होती है। वेरी सिंपल। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is late black soil, not laterite soil, black soil. Black soil इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सॉइल बेस्ट मानी जाती है कॉटन को ग्रो करने के लिए। ब्लैक सॉइल को हम रिगर सॉइल भी कहते हैं या ब्लैक कॉटन सॉइल भी कहते हैं। इसको आप याद करते हो बी सी, बी सी बोलकर, बी सी का मतलब ब्लैक कॉटन सॉइल, सिंपल है, ठीक है। तो black soil is best known for growing cotton, ठीक है। और ये जो ब्लैक सॉइल होती है इसको, इसकी सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है कि ये नमी को बहुत अच्छे से होल्ड करती है, वाटर मॉइस्चर को ये बहुत अच्छे से होल्ड कर सकती है और पूरे नॉर्थ वेस्ट डेक्कन प्लेट्यू को इसने कवर कर रखा है। और ये बनती कैसे है? लावा के फ्लो से ये बनती है बेसिकली। अभी आपको एक इमेज दिख रही होगी स्क्रीन पे, उसके बेस पे आप बोल सकते हो ये कैसे बनती है। मूव ऑन करते हैं third type of soil, red and yellow soil. Red and yellow soil क्यों इंपॉर्टेंट है बेसिकली? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर यह क्या है, गिरगिट की तरह कलर वाली बात हो रही है, ठीक है। तो red and yellow soil generally rocky areas में आपको पाई जाएगी, जहाँ पर मेटामॉर्फिक रॉक या आइजिनस रॉक्स पाई जाती है, और ऐसी जगह पर ये पाई जाती है जहाँ पर थोड़ा सा रेनफॉल कम होता है, यानी कि लो रेनफॉल होता है, लाइक उड़ीसा, छत्तीसगढ़ पर पाया जाता है। ये जो सॉइल है इनका रेडिश कलर क्यों होता है? इन, इन सॉइल का रेडिश कलर इसलिए होता है क्योंकि जिन रॉक्स के बीच में इनका फॉर्मेशन होता है उन रॉक में जाकर, सपोज करो ये रॉक है, आइजिनस रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक, इन रॉक्स में जाकर क्या होगा, आयरन जो मिनरल होता है या सिंपली मेटल भी बोल सकते हो, वो मेटल जाकर मिल जाता है, जिसकी वजह से इन सॉइल का कलर रेडिश कलर हो जाता है। वेरी सिंपल। चौथा है लेटराइट सॉइल। लेटराइट सॉइल के में वर्ड आया है एक लेटर, लेटर का मतलब होता है ब्रिक, ब्रिक यानी कि ईंट। अब किसी ने अगर ईंट बनती देखी होगी तो ईंट के लिए दो चीज़ें ज़रूरी होती है ईंट बनने के लिए, हाई टेम्परेचर, हाई रेनफॉल। तो सिंपली हम क्या बोल सकते हैं, लेटराइट सॉइल के लिए भी क्या ज़रूरी है, हाई टेम्परेचर, हाई रेनफॉल। ये जो सॉइल होती है ये बनती बेसिकली ज़्यादा रेनफॉल की वजह से, जितना ज़्यादा रेनफॉल होगा उतनी ज़्यादा आप देखोगे ये सॉइल अच्छे से अच्छे तरीके से फॉर्म हो पाएंगे, एक तरीके से बोल सकते हो। ये, ये ईंट की ही सॉइल है, यानी कि जो गुम्मे होते हैं ना उन्हीं की एक सॉइल है, उसी तरीके की आपको दिखेगी अगर आपने कभी देखी होगी तो, ठीक है। इनमें ह्यूमस कंटेंट बहुत लो होता है। क्यों लो होता है? क्योंकि इनके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की कमी होती है, क्योंकि बहुत ही क्या दिक्कत आ जाती है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर में ये सॉइल बनती है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं सॉइल के अंदर वो अपने आप मर जाते हैं, और जिसकी वजह से ह्यूमस कंटेंट की बहुत ज़्यादा कमी होती है। इनको कहाँ पर पाया जाता है? केरला, उड़ीसा, एमपी, असम में पाया जाता है। मूव ऑन करते हैं फिफ्थ सॉइल पर, that is arid soil. Arid soil जो होती है वो ब्राउन टू रेड आपको देखने को मिल जाएगी अलग-अलग एरियाज में। इस सॉइल के अंदर भी वही सारी चीज़ें होती है, लाइक ह्यूमस कंटेंट बहुत कम होता है और मॉइस्चर भी बहुत कम होता है। क्यों मॉइस्चर कम होता है? ये जो सॉइल होती है बेसिकली एरिड सॉइल, ये इतनी अच्छी फर्टाइल नहीं होती, इस पर इतनी ज़्यादा क्रॉप्स को ग्रो नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि एक तो ये है कि इनके अंदर ह्यूमस बहुत कम है, और दूसरी चीज़ ये पानी को भी, इनके अंदर जो पानी सोखने की जो कैपेबिलिटी है वो भी थोड़ी सी कम होती है, मॉइस्चर कंटेंट भी बहुत कम होता है। क्यों? क्योंकि ये ऐसे एरियाज में बनती है जहाँ पर ड्राई क्लाइमेट होता है या फिर कहूँ जहाँ पर हाई हाई टेम्परेचर होता है। लेकिन अगर इन सॉइल को, लाइक एरिड सॉइल को प्रॉपर तरीके से सिंचाई की जाए, पानी दिया जाए, इरिगेशन किया जाए, तब इन सॉइल पे आप क्या कर सकते हो, क्रॉप को ग्रो कर सकते हो, ठीक है। और सिंपल है, जहाँ पर क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ पर एवेपोरेशन तो बढ़िया होगा ही होगा, ये तो आपको पता ही है। यानी कि एरिड सॉइल जब हाई टेम्परेचर में बनेगी तो ये एवेपोरेशन तो अच्छा करेगी करेगी। फॉरेस्ट सॉइल सबसे ईजी जो पेपर में कभी नहीं पूछा जाता है, ये वो सॉइल है जो जनरली हिली और माउंटेनियस एरियाज में पाए जाते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर इसलिए पाए जाते हैं क्योंकि वहाँ पर प्रॉपर रेन फॉरेस्ट प्रेजेंट है। रेन फॉरेस्ट अगर नहीं पता है तो ये शायद से एट्थ या नाइन्थ में आपका आता है, इस पर मैं जाऊँगा नहीं क्योंकि आपको इसको एज इट इज़ याद कर लेना है, दैट्स इट। हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप सब बोलते हो कि मैप वर्क इसका आता है सॉइल का, तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बोलूँगा कि इन सब चीज़ों को याद करने से बेहतर है आप मैप को पाँच छः बार प्रैक्टिस कर लो तो अपने आप आपको याद हो जाएगा कि ये किस प्लेट्यू में या किस जगह पे ये सॉइल्स पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये जो इतना पूरा वीडियो दिख रहा है इसको आप सिर्फ इससे इसमें सिर्फ दो तीन पॉइंट ही लिख लेना कि इस सॉइल में ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाकी जितना ज़्यादा मैप वर्क आप प्रैक्टिस करोगे उतनी अच्छी आपकी Geography होती चली जाएगी। मूव ऑन करते हैं इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर, that is soil erosion and soil conservation. Soil erosion क्या होता है, हमने पढ़ा था सॉइल में क्या होती है, प्याज की तरह लेयर होती है। तो सॉइल की सबसे पहली वाली लेयर को हम टॉप मोस्ट लेयर बोलते हैं या टॉप सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है। तो सॉइल इरोजन में क्या होता है, बेसिकली क्या होता है, सपोज करो ये सॉइल है, यहाँ से बहुत तेज पानी आ रहा है, तो ये जो सॉइल की अपर मोस्ट लेयर है, ये जो बहुत तेज बहाव में पानी आ रहा है ना, ये सॉइल की सबसे टॉप सॉइल यानी कि सबसे ऊपर वाली लेयर को अपने साथ लेता चला जाएगा, धुल धुलते हुए लेता चला जाएगा। लाइक ये सॉइल है, यहाँ से बहुत तेज पानी आया तो इसकी अपर मोस्ट लेयर भी पानी के साथ चली जाएगी, और इसी प्रोसेस को हम सॉइल इरोजन कहते हैं। तो बेसिकली सॉइल इरोजन क्या है, सिंपली सॉइल की upper most layer, top most layer का हटना ही सॉइल इरोजन है। तो सिंपल मैं बोलूँ, the removal of upper layer of soil and its subsequent washing down is called soil erosion, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि अगर ये जो सॉइल की टॉप मोस्ट लेयर है वो हट गई तो अब सॉइल खत्म हो जाएगी। जैसे ही ये सॉइल की अपर मोस्ट लेयर हटेगी, थोड़े टाइम के बाद क्या होगा, थोड़े टाइम के बाद एक और नई लेयर आ जाएगी। यानी कि आप बोल सकते हो कि जो सॉइल फॉर्मेशन है और सॉइल इरोजन है, अपर मोस्ट लेयर का हटना और अपर मोस्ट लेयर का बनना, ये हैंड इन हैंड चलता है, जिससे क्या होता है सॉइल में बैलेंस बना होता है। जैसे ही थोड़ी देर बाद ये सॉइल की लेयर हटेगी, एक नई सॉइल की लेयर आ जाएगी, तो इससे क्या होता है सॉइल में भी बैलेंस बना होता है। एक और इसी से रिलेटेड कॉन्सेप्ट होता है sheet erosion. Sheet erosion, soil erosion दोनों सेम टॉपिक है, बस एक अंतर है। सॉइल इरोजन में मैं बोल रहा था जो जमीन है वो इस तरीके से है, ठीक है, तो पानी आ रहा था तो वो इस पानी को बहा ले रहा है। शीट इरोजन में हम बोलते हैं जो जमीन है वो कुछ इस तरीके से, यानी कि स्लोप तरीके से, लाइक ये जो स्लोप है इस तरीके से। तो आप सपोज करो ये हमारी मिट्टी है, इस एरिया में पूरी मिट्टी है और यहाँ से पानी आएगा, तो जो पानी आएगा इसमें क्या करेगा, वो एक स्लोपी तरीके से, ढलान के तरीके से पूरी सॉइल की टॉप सॉइल को ले जाएगा, यानी इधर से लेकर इधर तक पूरी सॉइल की अपर मोस्ट लेयर चली जाएगी। और इस प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, शीट इरोजन बोलते हैं। क्योंकि सपोज करो ये जो तुम्हारी ज़मीन है ये एक तरीके से शीट का काम कर रही है, पेपर की शीट, तो यहाँ से पानी आया तो एक एक करके शीट की तरह वो पूरी सॉइल निकालता ले जाएगा और एट द एंड इस पूरे एरिया की जो टॉप मोस्ट लेयर है वो हट जाएगी। तो शीट इरोजन बेसिकली क्या होता है, जब सॉइल जो अपर मोस्ट लेयर होती है सॉइल की वो शीट के रूप में हटती है, शीट के रूप में, एक कागज के रूप में ऐसे रोल होती चली जाती है, तो वो हमारा शीट इरोजन होता है। तो शीट इरोजन बेसिकली क्या है, when water flows as sheet over large area then it washes the top layer of soil and this process called sheet erosion. अब आपने कई जगह पे देखा होगा कई सारी जो ज़मीन होती है वो अनफिट हो जाती है कल्टीवेशन के लिए, वहाँ पर क्या हो जाता है, कई सारे क्रैक्स आ जाते हैं या बहुत ज़्यादा गैप आ जाता है, तो वो ज़मीन जो होती है वो अनफिट हो जाती है कल्टीवेशन के लिए। तो उस ज़मीन को हम क्या बोलते हैं, उस ज़मीन को हम बैड लैंड्स बोलते हैं, सिंपली ख़राब ज़मीन बोलते हैं, बंजर ज़मीन हो गई। अब वहाँ पर कौन ही क्रॉप को ग्रो करेगा। तो अभी ये सॉइल इरोजन, शीट इरोजन हम समझ गए। अब इससे बचने के क्या उपाय हैं, वेरी सिंपल। सॉइल इरोजन से बचने के तीन चार उपाय हैं। सिंपली सॉइल इरोजन हो क्यों रहा है अगर मैं पूछूँ, एक ही कारण से हो रहा है, क्योंकि पानी का बहाव बहुत तेज आ रहा है, चाहे वो बारिश का पानी हो, डैम का पानी हो। अगर हम इस पानी के बहाव को स्लो कर दें, सपोज करो ये हमारी ज़मीन है और पानी अब स्लोली स्लोली आ रहा है, तो उस पानी के अंदर इतनी दम नहीं होगी कि वो सॉइल की अपर मोस्ट लेयर को उठाकर ले जाए। तो सिंपली क्या किया जाता है, दो तीन स्टेप्स किए जाते हैं जिससे क्या हो जाए, पानी की स्पीड स्लो हो जाए। सबसे पहला इसमें किया जाता है स्ट्रिप क्रॉपिंग। स्ट्रिप क्रॉपिंग क्या की जाती है, ये जनरली आपको हिली एरियाज में देखने को मिलेगी। बड़ी बड़ी जो ज़मीनें होती हैं उनको छोटी छोटी स्ट्रिप्स में काट दिया जाता है और थोड़ा थोड़ा गैप बना दिया जाता है। इससे क्या होता है, जब पानी आएगा तो छोटी छोटी स्ट्रिप्स है उनके बीच थोड़ा थोड़ा सा गैप है, तो पानी की स्पीड स्लो होती जाएगी, जिससे जो सॉइल है उस वो पूरी सॉइल की अपर मोस्ट लेयर को पानी नहीं ले जा पाएगा। दूसरी चीज़ क्या की जाती है, शेल्टर बेल्ट्स बनाना। शेल्टर बेल्ट्स बहुत सिमिलर प्रोसेस है। सपोज करो ये हमारी ज़मीन है, तो शेल्टर बेल्ट्स में क्या किया जाएगा, ये जो ज़मीन है इसके पहले लाइन से बहुत सारे पेड़ ग्रो किए जाएंगे, ट्री, बहुत सारे ट्री ग्रो किए जाएंगे, बहुत लंबे लंबे ट्री। तो ये हमारी ज़मीन है, सपोज करो यहाँ से पानी आ रहा है, तो अब यहाँ पर बहुत सारे ट्री हैं, तो पानी इनसे ट्री से टकरा टकरा के क्या हो जाएगा, पानी की स्पीड स्लो हो जाएगी और जो पानी का इन पर अफेक्ट पड़ता था सॉइल इरोजन वाला वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तीसरी जो प्रोसेस होती है वो होती है कॉन्ट्योर प्लफिंग। कॉन्ट्योर प्लफिंग में भी क्या किया जाता है, हम बेसिकली आपको अभी फोटो दिख रही होगी स्क्रीन पे, कॉन्ट्योर प्लफिंग में क्या होता है, उसमें भी ओवरऑल पानी की स्पीड को स्लो ही किया जाता है। यानी कि सिंपली अगर पेपर में आता है सॉइल इरोजन कैसे बचाना है, तो आपको दो तीन ऐसे तरीके लिख देते हैं जिससे क्या हो जाए, पानी की स्पीड स्लो हो जाए और जो सॉइल है उसकी अपर मोस्ट लेयर हटे ना। और तो बस इजीली है, सॉइल इरोजन आप बचा लोगे। तो यहाँ तो इस चैप्टर का होता है दी एंड। I hope so आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको पूरा चैप्टर समझ आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।